हेलो फ्रेंड्स, जैसा आप देख सकते हैं Samsung A4226 ये 5G handset है और अभी इसमें प्रॉब्लम क्या है, इस तरह का लोगो आता है इसमें। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर चार्जर लगाएंगे, यहाँ पे बताना चाहूँगा मैं, चार्जिंग में लोगो आता है और ज़ीरो वन ज़ीरो वन ऐसे कंज्यूम कर रहा है। तो अभी ये इस तरीके से चार्जिंग का लोगो आएगा और कंज्यूम कर रहा है और ऐसे में कभी ऑन भी हो रहा है पावर की दबाने से और रीस्टार्ट हो जाता है। तो इसमें करना क्या है, आपको सिंपल इसका सीपीयू निकालना है, क्वालकॉम का सीपीयू होता है, इसमें निकाल करके अच्छे से रिवॉल्व करना है और आपको लगाना है। तो ये वीडियो में मैंने पूरा यही बताया आपको, पूरा वीडियो एंड तक देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो।
सो, जैसे कि आप देख सकते हैं A426 handset हमारे पास है और ये क्रिस्टल का आईसी होता है फ्रिक्वेंसी के लिए, जो कि लेटेस्ट मॉडल्स में आपको अलग से मिलेगा। चलिए पीसीबी पूरा सील्ड पैक है, जैसे कि आप देख सकते हैं। सबसे पहले ये हीट रेजिस्टेंस टेप को रिमूव करते हैं और उसके बाद जो शील्ड लगी हुई है सीपीयू के पास उसको कट करेंगे, क्योंकि स्क्रैपर भी हमको डालना है और हीट भी करनी है सीपीयू, अदरवाइज़ हीट नहीं होगा जब तक ये शील्ड इसके ऊपर ढकी होगी। तो सबसे पहले ऊपर का शील्ड कट कर लेते हैं। कटर से मैं यहाँ पर कट करूँगा। ध्यान रखना है आपको आसपास की कोई भी कंपोनेंट या आईसी डैमेज नहीं होनी चाहिए, अदरवाइज़ आपका काम बढ़ सकता है। तो यहाँ पे ये हैंडसेट अभी ऑन कंडीशन में है, जैसे कि आपने देखा ये 5G handset है और इसमें ज़्यादातर सीपीयू से दिक्कत आती है। तो शील्ड कट कर लेंगे नरम हाथों से, बहुत आराम से आपको करना है क्योंकि वीडियो थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड में है। तो जिसको जो फ्रेशर है ये उनके लिए वीडियो है जो पहले से काम करते हैं, आप स्किप करते हैं इस वीडियो को, क्योंकि इसमें हमने जो बताया है सीपीयू को कैसे निकाल कर हमने लगाया है, बस सीपीयू कैसे लगाया जाता है ये सारा चीज़ इसमें बताया है। बाकी अगर आप सीपीयू का काम करते हैं तो ये इस वीडियो आप स्किप कर सकते हैं, क्योंकि जो फ्रेशर स्टूडेंट्स होते हैं उनको समझाना होता है तो लाइव वर्क करके उनको दिखाना पड़ता है। जैसे कि आप देख सकते हैं साइड ग्लू सबसे पहले कट करेंगे, 250 एयर, 250 हीट और 3 एयर में साइड ग्लू कट करेंगे। थोड़ा सा फ्लक्स मैंने यहाँ पे डाला है और नीचे से जो एक कॉयल रजिस्टर है हमारा उसको रिमूव कर लेते हैं, क्योंकि मुझे स्क्रैपर यहीं से सीपीयू को उठाना है। स्क्रैपर जो हमारा सीपीयू लिफ्टर है यहीं से हम हैंडल यूज़ करेंगे। तो रजिस्टर को मैंने बाजू रख दिया है। तो चलिए सीपीयू उठा लेते हैं। तो सीपीयू सारा का सारा हीट करना है आपको, एक जगह पे हाथ नहीं रखना है। अगर आप एक जगह पे नोज़ल को रखेंगे तो आपका बोर्ड फूल सकता है या सीपीयू डैमेज हो सकता है। ये देख सकते हैं आहिस्ता आहिस्ता से यहाँ पर मैं सीपीयू के नीचे हैंडल को आहिस्ता आहिस्ता डाल रहा हूँ और सीपीयू मेरा लिफ्ट हो चुका है। ये देख सकते हैं बहुत नर्म हाथों से करना है। जो एनसी प्रिंट है वो 100% आपके निकल ही जाएंगे। सैमसंग के मॉडल्स में एनसी प्रिंट निकल जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारा जो नॉर्मल लेड होता है उसको हम ओजी लेड के साथ मिक्स करते हैं ताकि जो टेम्परेचर है ओरिजिनल पीपीडी का उसका थोड़ा टेम्परेचर कम हो और ईज़िली वो क्लीन हो जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले बोर्ड को क्लीन करना है, पीसीबी को क्लीन कर लेना है। तो यहाँ पे डिसोल्डर वायर करेंगे, दो बार आपको करना है, दो बार लेड मिक्स करना है और डिसोल्डर वायर करना है और एक बार आपको ब्लेड से सारा ग्लू को रिमूव करना है। तो डिसोल्डर वायर से जितना हो सके उतना निकालेंगे, उसके बाद ब्लेड से हम जो ग्लू है उसको क्लीन करेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं क्लॉथ से मैंने यहाँ पे साफ़ कर लिया है। तो मुझे और भी सीपीयू साफ़ करने की रिक्वायरमेंट लग रही है। तो यहाँ पर हम रबर ग्लू जितना हो सका उतना निकाल लेंगे। उसके बाद फिर से हम फ्लक्स डालेंगे। एक और पीसीबी बीच में किसी कस्टमर का वायर टूट गया था आरएफ केबल। तो चलिए सीपीयू एक और मरतबा फ्लक्स डालेंगे और डिसोल्डर वायर करेंगे। दो बार जब आप ऐसे कर लेंगे तो ये सारा अच्छे से क्लीन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ पुराने जो एनसी प्रिंट है यहाँ पे लगे हुए हैं अभी भी सीपीयू में। तो इस तरह से हैंडसेट में आपको सीपीयू नहीं लगाना है। एक और मरतबा फ्लक्स डालेंगे और डिसोल्डर वायर करेंगे और डिसोल्डर करके क्लीन कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं पीसीबी को घुमा घुमा करके क्लीन करिए। एक साइड से करने अगर आप जाएंगे तो कंपोनेंट यहाँ पर मिसिंग हो जाएंगे, फिर आप ढूंढेंगे कि कौन से वैल्यू के कंपोनेंट लगाए। तो काम को बढ़ाइएगा मत। बोर्ड क्लीन हो चुका है हमारा, सीपीयू को क्लीन कर लेते हैं। सबसे पहले फ्लक्स डालेंगे, हमारा सोल्डर मिक्स करेंगे, उसके बाद डीसोल्डर वायर करेंगे, उसके बाद क्लीन करेंगे, फिर ब्लेड से क्लीन करेंगे। ये हमारे स्टेप्स होते हैं, हर स्टूडेंट को हम ये सिखाते हैं। ये दो बार आप इस तरीके से करेंगे किसी भी आईसी को, चाहे Oppo, Vivo, OnePlus, Samsung, सभी सीपीयू को आप इस मेथड से आप क्लीन कर सकते हैं। अगर अच्छे से सीखना है तो ज्वाइन कर सकते हैं आप, आकर के लाइव हमसे सीख सकते हैं, या ऑनलाइन ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ऑनलाइन हमारा प्ले स्टोर एप्लीकेशन आ चुका है, जिसमें आप सारा का सारा नॉलेज ले सकते हैं घर बैठे। रात में दो घंटा दीजिए, एक घंटा दीजिए, सारा कोर्स आपके साथ सिक्स मंथ के लिए रहेगा। व्हाट्सअप करिए, कॉल करिए, डिटेल ले सकते हैं। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे सीपीयू क्लीन हो रहा है और सीपीयू क्लीन हो जाएगा तो यहाँ पे हम रिवॉल्व करके उसको लगा करके चेक करेंगे। तो स्टेप्स देखिए किस तरीके से काम हो रहा है। सीपीयू डैमेज नहीं होना है, प्रिंट डैमेज नहीं होना है और तेज़ ब्लेड लेकर बिल्कुल भी काम मत करिएगा। तो ये बीच में जेड फोल्ड का एक हैंडसेट हमारे पास आया था, तो उसका भी हमने काम किया, तो बीच में कस्टमर ने ये बता रहे थे। तो चलिए इसी सीपी को फिर से फ्लक्स डालते हैं, डिसोल्डर वायर करते हैं, एक बार अच्छे से क्लीन कर लेते हैं और जब साफ़ हो जाए तो फिर हम इसको रिवॉल्व करके लगाएंगे। तो इस वीडियो में रिवॉल्विंग का जो वीडियो है हमने स्किप किया है फ्रेंड्स।
तो यहाँ पे सीपीयू हमारा क्लीन हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं। एक बार आपको बताना चाहूँगा, ये देख सकते हैं सीपीयू क्लीन हो चुका है और यहाँ पर हमने सीपीयू रिवॉल्व कर लिया है, देख सकते हैं आप। ये थोड़ा सा स्किप किया है यहाँ पर सीपीयू रिवॉल्विंग का वीडियो। तो चलिए सीपीयू यहाँ पर बिठा देते हैं। जैसे कि आप जानते हैं हर वीडियो में मैंने सीपीयू कैसे रिवॉल्व होता है ऑलरेडी हमने बताया है कई मरतबा। तो यहाँ पर वीडियो काफ़ी लेंदी हो रहा था, तो इसमें हमने सीपीयू रिवॉल्विंग का वीडियो थोड़ा सा स्किप किया है। तो चलिए सीपीयू लगा लेते हैं। 350 हीट और एयर रख लेंगे 3, और सीपीयू लगाने के बाद थोड़ा सा फ्लक्स डाल करके शेक करके चेक कर लेंगे। थोड़ा सा इसको भी हिलाएंगे सीपीयू को, ये देख सकते हैं सीपीयू जब बैठ जाता है प्रॉपर तो अपनी जगह पर फिक्स हो जाता है। तो चलिए सीपीयू हमारा यहाँ पर लग चुका है। जैसे पीसीबी कूल होगा, ठंडा हो जाएगा, तो फोल्डर में इसे फिट करते हैं। तो फोल्डर में ये बैठ नहीं रहा है क्योंकि कटर से हमने जो शील्ड उठाई थी उसको थोड़ा सा दबा लेते हैं। तो चलिए फोल्डर में हमने लगा लिया डिस्प्ले कनेक्टर, और जैसे हमने चार्जर लगाया यहाँ पर 70% तक चार्ज यहाँ पे दिखा रहा था, जैसे कि आप देख सकते हैं। हमारा हैंडसेट ऑन हो चुका है। तो चलिए ऑन करके एक बार देख लेते हैं। तो पावर की प्रेस करेंगे तो हमारा जो काम है फ्रेंड्स प्रॉपर हो चुका है। तो पावर की प्रेस करेंगे और मोबाइल को ऑन करेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, नीचे अपना प्यारा सा कमेंट ज़रूर दें कि आपको क्या प्रॉब्लम आती है मार्केट में, तो हम कोशिश करेंगे उस टॉपिक पर वीडियो बनाने की। यहाँ पे देख सकते हैं हैंड स्किल होनी चाहिए आपके पास, प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। फॉल्ट फाइंडिंग अगर आपको आती है इजी वे में, अगर नहीं आती हैं तो हमारा ऑनलाइन कोर्स ले लीजिए, आपको सारा चीज़ fault finding, shorting, leakage, dead mobile, light, charging, graphics, सारा कुछ आप रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे हैंडसेट हमारा ऑन होते हुए, चलिए मोबाइल हमारा खुल चुका है। डिस्प्ले पे नंबर दिया गया है, हमारा नंबर है, यहाँ पे हम टाइप करते हैं 7075235173। Thank you very much.